Hello students, welcome to the next dose of theory of demand. और जैसा कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था about determinants of individual demand, उसी कॉन्सेप्ट को हम लोग यूटिलाइज करने वाले हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, that is determinants of market demand के बारे में। ठीक है, आपको याद होगा कि जब हम लोगों ने डिटर्मिनेंट्स ऑफ इंडिविजुअल डिमांड के बारे में पढ़ा था तो वहां पे कुछ-कुछ चीजें थी, जैसे ऐसी क्या-क्या चीजें हैं जिसके कारण एक बायर के द्वारा कोई वस्तु खरीदी जाएगी वो डिपेंड करती है। ठीक है, वो क्या चीज है जिस पे ये डिपेंड करता है कि एक क्रेता, एक बायर किसी सामान को ज्यादा खरीदेगा या कम खरीदेगा। तो टेक्निकली अगर देखा जाए तो बाजार क्या है? बाजार it is a combination, it is a place where buyer and seller contact each other for their, for the fulfilment of their purposes. ठीक है, बाजार एक ऐसी व्यवस्था है जहां पे क्रेता और विक्रेता एक दूसरे से संपर्क में आते हैं ताकि अपनी जरूरत की वो पूर्ति कर सके। क्रेता की जरूरत क्या है? सामान खरीदना। विक्रेता की जरूरत क्या है? सामान को बेचना। ठीक है, तो बेसिकली हम लोग विक्रेता की बात अभी नहीं करते हैं, अभी हम लोग बात करते हैं क्रेता यानी बायर के बारे में। तो अगर देखा जाए तो बाजार में जो क्रेता मैं बोल रहा हूं, ये ग्रुप ऑफ बायर्स के बारे में बात कर रहा हूं, यानी मेरे जैसे और भी बायर हैं। ठीक है, उसका टोटलिटी हम सब मिलके ये पेन कितना, जैसे मैं ये पेन कितना खरीद रहा हूं, it is a subject matter of individual demand. ठीक है, बाजार में <coughs> बाजार में मौजूद सभी क्रेता इस पेन को कितना खरीद रहे हैं, उसका जो टोटलिटी है, उसका जो सम टोटल है, that is known as market demand. तो टेक्निकली अगर देखा जाए तो ऐसी चीज है जिसके कारण मेरा डिमांड प्रभावित हो रहा है, उस, उसी चीज के कारण हमारा डिमांड भी प्रभावित होता है, ये कहना गलत नहीं होगा। क्योंकि जैसे अगर देखा जाए कि मैं कोई सामान ज्यादा खरीदूंगा या कम खरीदूंगा, ये वस्तु की कीमत के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, कीमत बढ़ता है तो हम लोग खरीदने की इच्छा क्या होती है, कम हो जाती है। कीमत घटता है तो खरीदने की इच्छा क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो सिमिलरली अगर मैं बात करता हूं हमारे बारे में, हमारे मतलब बाजार में मौजूद सभी बायर के बारे में अगर मैं बात करता हूं, तो उस केस में भी क्या होगा, जब वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो बाजार में मौजूद इस वस-, इस वस्तु को खरीदने वाले जो क्रेता है उनके खरीदने की इच्छा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, वस्तु का कीमत अगर घटेगा तो खरीदने की इच्छा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो बस यही चीज आपको याद रखना है कि जो जो चीजें आपने इंडिविजुअल केस में पढ़ा था सेम वही चीज आपको अप्लाई करना है मार्केट के केस में भी। बस डिफरेंस क्या है, वहां पे मैंने जो वर्ड यूज किया था एन इंडिविजुअल बायर, और मैंने वर्ड यूज किया होगा अ बायर, उसकी जगह पे आप यूज करोगे all the buyers present in the market. समझ में आ रहा है? यानी बाजार मौजूद सभी क्रेताओं को अब उस डेफिनेशन में आप ऐड कर लोगे। तो मार्केट डिमांड को प्रभावित करने वाले क्या-क्या फैक्टर हैं? तो पहला हो गया प्राइस ऑफ द कमोडिटी, दूसरा हो गया price of related goods. I hope पिछले लेक्चर में आप लोगों को ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। रिलेटेड गुड्स किसको कहते हैं? तो related goods are those goods in case of which change in price of one will affect demand and supply of other, right? तो this nature is known as cross price effect. और इस तरह का जो सिचुएशन होता है वो दो वस्तुओं के केस में आता है, सब्स्टिट्यूट गुड्स और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, जिसके बारे में हम लोगों ने सफिशिएंटली डिस्कस किया हुआ है पिछले क्लास में। इसके बाद बात करते हैं इनकम ऑफ द कंज्यूमर, ठीक है। कंज्यूमर का इनकम भी जो होता है वो बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है किसके ऊपर? डिमांड के ऊपर, ठीक है। अब अगर टेक्निकली हम लोग देखें तो एक बायर के द्वारा जो सामान्य वस्तुएँ खरीदी जाती है, ठीक है, जो भी सामान्य वस्तु खरीदी जाती है, अगर उसका इनकम बढ़ता है तो खरीदने की इच्छा क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। इनकम घटेगा तो खरीदने की इच्छा भी क्या हो जाती है? घट जाती है। In case of normal goods. In case of inferior goods के बारे में मैं बाद में बात करूँगा, लास्ट में बात करूँगा, ठीक है। इंफीरियर यानी इसको यहाँ पे ऐसे समझ सकते हो, आ, देखो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अभी के लिए इतना आप मान के चलो कि घटिया वस्तुओं को हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। सामान्य तौर पे जनरल वस्तुएँ क्या होती है, जब बायर का इनकम बढ़ता है तो खरीदने की इच्छा बढ़ती है, बायर का इनकम घटता है तो खरीदने की इच्छा भी क्या हो जाती है, घट जाती है। लेकिन घटिया वस्तुओं, चीप वस्तुएँ, इंफीरियर वस्तुएँ, गिवन वस्तुएँ आमतौर पे जब आगे आप पढ़ोगे तो अभी के लिए फिलहाल मैंने क्या कहा है कि घटिया वस्तुओं का आप कंसीडर कर लो कि घटिया वस्तुओं के केस में क्या होता है, जब बायर का इनकम बढ़ता है तो घटिया वस्तुओं को खरीदने की इच्छा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। क्यों? ऑब्वियस सी बात है, कोई इंसान घटिया वस्तुएँ कब खरीदेगा ज्यादा, जब उसका इनकम कम है, ठीक है। जैसे जैसे उसका इनकम बढ़ेगा वैसे वैसे घटिया वस्तु के प्रति उसकी मांग क्या होगी, कम होती जाएगी और उसकी जगह पे वो अच्छी वस्तुएँ इस्तेमाल, नॉर्मल वस्तुएँ इस्तेमाल करना शुरू कर देगा, राइट। तो ये दो केस में हम लोग इस चीज को समझते हैं कि इनकम इफेक्ट दो तरीके से देखने को मिलता है, in case of normal goods, in case of inferior goods, ये दोनों केस हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं कंज्यूमर्स टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस। उदाहरण समझिए इसको कि अगर कोई वस्तु आपने इस्तेमाल किया and if that commodity, if that, uh, good is according to your taste, तो होगा क्या, आप नेक्स्ट टाइम उसको और प्रेफर करोगे, ठीक है, जिसकी वजह से उसका डिमांड क्या होगा, बढ़ जाएगा। उल्टा केस हो जाए तो क्या होगा, डिमांड घटेगा। ये भी हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस किया था। Again this is also the determinants of market demand. इसके अलावा अगर देखा जाए future expectation is also influencing the Individual demand and market demand both. इसको ऐसे समझिए कैसे, मान लेते हैं कि मैं कोई सामान खरीदता हूं, उदाहरण के तौर पे मैं चीनी खरीदने बाजार गया हूं, कितना, तो दो केजी चीनी खरीदने गया हूं। अब अगर मुझे यह पता चलता है कि कल से या परसों से, या पेट्रोल का एग्जांपल ले लो ना, कल से या रात के बारह बजे के बाद से पेट्रोल का जो प्राइस है वो बढ़ने वाला है, तो होगा क्या, मैं सोच के गया था कि भाई मुझे सिर्फ दो लीटर पेट्रोल लेना है, लेकिन क्योंकि मुझे सुनने को आया कि भाई रात के बारह बजे के बाद हो सकता है प्राइस क्या हो जाए, बढ़ जाए, तो मैंने क्या किया, आज ज्यादा डिमांड कर दिया सेम प्राइस पे। समझ में आ रहा है? यहां पे इस चीज को अगर आप समझना चाहें तो एक सिंपल से डायग्राम से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप एक वस्तु खरीदने गए, ठीक है, उसका इस प्राइस पे इतना आप डिमांड करने वाले थे, ठीक है, यानी बेसिकली देखा जाए तो डिमांड आपका ऐसा बनने वाला था, ठीक है, लेकिन हुआ क्या, आपको बाजार जाने के बाद पता चला कि वस्तु का जो दाम है वो बढ़ने वाला है, तो आप क्या करोगे? ये जनरल टेंडेंसी है, हम लोग सोचते हैं कि चलो भाई जितना हो सके ज्यादा थोड़ा सा खरीद लेते हैं, ऐसा नहीं कि जिंदगी उससे निकल जाएगा, लेकिन फिर भी हम लोग क्या करते हैं, सामान थोड़ा सा ज्यादा खरीद लेते हैं सेम प्राइस पे। यानी आप देख रहे होगे कि पहले जहां मैं क्यों मात्रा खरीद रहा था, अब सेम प्राइस पे मैं क्या कर रहा हूं, ज्यादा मात्रा खरीदने लगा हूं। क्यों खरीद रहा हूं? क्योंकि I am expecting that the price is going to increase, right? क्योंकि मैंने सुना कि हो सकता है आने वाले निकट समय में वस्तु का दाम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जैसे मैं कर रहा हूं वैसी बाजार में मौजूद और भी बाहर लोग करेंगे, राइट? तो it is also one of the factor that will affect individual as well as market demand. I hope ये समझ में आ गया होगा। और अगर दूसरा केस समझ ले कि मान लेते भाई हम खरीदने गए थे पेट्रोल, सोचे कि चलो दो लीटर पेट्रोल भरवा लेते हैं, लेकिन सुनने को मिल गया कि हो सकता है आज रात या कल सुबह से प्राइस जो है वो घटने वाला है। तो जहां आप दो लीटर खरीदने वाले थे, अब सोचोगे कि चल भाई एक काम करते हैं, जितना इतना एक दो दिन पेट्रोल चल जाए उतना ही भरवा लेते हैं, आखिर तो रेट क्या होगा, घटने वाला है। तो आपने क्या किया, सेम प्राइस पर डिमांड को घटा दिया। तो your demand is changing with your expectation, right? अगला आता है हमारा number of consumers present in the market, ठीक है। मार्केट डिमांड को नंबर ऑफ बायर्स भी जो होता है वो इन्फ्लुएंस करता है। It is very obvious. मान लेते हैं कि एक बाजार के अंदर, ठीक है, एक बाजार के अंदर नंबर ऑफ बायर्स की संख्या बढ़ जाए तो उस केस में क्या होगा, ऑब्वियस ही बात है, the demand for the commodity will increase. मान लीजिए कि इस मार्कर का जो डिमांड है एक बाजार के अंदर या कंकड़बाग मार्केट के अंदर जो है वो हंड्रेड पीसेस है, ठीक है, किसी कारण से लोग जो है वो माइग्रेट करके यहां पे आए, तो हुआ क्या, numbers of number of buyers will increase, right, and in that case होगा क्या, डिमांड विल इंक्रीज। ऑब्वियस सी बात है ये चीज, ठीक है। तो नंबर ऑफ बायर्स चेंज होने की वजह से डिमांड भी जो होता है इन्फ्लुएंस करता है।
इसके बाद आता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। यार एक बहुत सिंपल सा चीज है, मान लेते हैं मैं इस मार्कर की ही बात कर रहा हूं, ठीक है। इस मार्कर को कौन-कौन अफोर्ड कर सकता है, जिसका इनकम अलाउ करता है। लेकिन एक बाजार ऐसा समझिए जहां पे लोगों का जो इनकम है वो अनइवन है, ठीक है, एक समान नहीं है। यानी एक ऐसा बाजार जहां पे where we don't have equal distribution of income, तो उस केस में क्या होगा, जिस बाजार के अंदर सपोज कीजिए पांच लोग का मैं उदाहरण देता हूं, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, पांच लोग हैं हमारे पास। एक का जो आय है वो सौ रुपया है, एक का जो आय है वो पांच हजार है, ठीक है, एक का जो आय है वो दस हजार है, ठीक है, एक का आय जो है वो पचास हजार है, ठीक है, एक का जो आय है वो वन लाख है। आप देख रहे होंगे कि इस बाजार के अंदर अगर मैं बात करूं तो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, और when we have unequal uneven distribution of income it means we have unequal purchasing power also, right. तो वैसे बाजार के अंदर लोग सिर्फ उतना ही खरीदेगा जितना लोग खरीद सकता है। लेकिन एक ऐसा बाजार जहां पे लगभग लोग का जो आय है वो इक्वल, इक्वल का मतलब ही नहीं है कि सब के सब दस हजार रुपए कमा रहा है, नहीं, अप्रोक्सीमेटली सेम, यानी आय should be, income should be आठ हजार, पांच हजार, छह हजार, नौ हजार, सात हजार, साढ़े आठ हजार, आठ हजार, इस तरह का अगर आप बोलते हो तो समहाउ we can say कि भाई सबका जो परचेजिंग पावर है वो लगभग सेम है। लेकिन ये तो बहुत ज्यादा वेरिएशन है। तो कहने का मतलब ये है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम भी जो होता है वो डिमांड को बहुत ज्यादा प्रभावित करता है। बाजार ए जहां पे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, यानी इस केस में क्या होगा, सीमित डिमांड होगा। लेकिन अगर एक बाजार है जहां पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी सबका इक्वल परचेजिंग पावर है, यानी सब खरीदने का औकात रखता है, तो उस केस में क्या होगा, demand for the commodity will be high. लेकिन यहां पे क्या होगा, केवल गिने चुने लोग ही सामान को खरीद सकते हैं। क्यों? क्योंकि गिने चुने लोगों के पास ही परचेजिंग पावर है। एक और रेफरेंस में इसको समझ लीजिए, मान लीजिए मैकडी का जो है आउटलेट जो है एक ऐसे एरिया में खुल जाए जो काफी बैकवर्ड है, तो वहां पे कितने लोग उसके प्रोडक्ट को खरीद पाएंगे, गिने चुने लोग। लेकिन वहीं दूसरी ओर एक ऐसे बाजार के अंदर उस मैकडी के आउटलेट को खोला जाए जहां पे कंपैरेटिवली प्रीवियस सिचुएशन के लगभग लोगों का इनकम क्या है, अच्छा है, एक पॉश इलाके में इनकम तो अच्छा ही होगा लोगों का, तो वहां पे क्या होगा, अगर आप ये दोनों जगहों पे मैकडी के प्रोडक्ट को कंपेयर करते हो तो कहां पे मैकडी के प्रोडक्ट का डिमांड ज्यादा होगा, ऑब्वियस सी बात है जो पॉश इलाका होगा वहां पे होगा। तो आपको समझ में आ रहा है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम कितना बड़ा रोल निभाता है in changing the market demand, ठीक है। Next we have age and composition sex composition also. Suppose एक बाजार है, ठीक है, उस बाजार में पटना का एग्जांपल ही आप ले लो, ठीक है, चूड़ी मार्केट में आप जाते हो तो वहां पे बेसिकली क्या होता है, किस तरह के प्रोडक्ट का डिमांड सबसे ज्यादा होता है, फीमेल ओरिएंटेड प्रोडक्ट्स का। क्यों? क्योंकि फीमेल प्रोडक्ट्स वहां पे ज्यादा, फीमेल बायर्स लोग वहां ज्यादा आते हैं। तो ऐसा देखो होगा क्या कि जो भी शॉपकीपर्स वहां पे प्रोडक्ट रखेंगे, they will keep their product according to the taste, according to the demand of female buyers. समझ में आ रहा है? तो यहां समझ में आ रहा होगा कि एज, सॉरी, सेक्स कॉम्पोजिशन कितनी बड़ी भूमिका निभाता है in market demand. Then we will talk about age. Just like sex factor कि मेल है या फीमेल है, बाजार में लोग ज्यादा बायर किस जेंडर से आते हैं, तो उस केस में क्या होगा, प्रोडक्ट पे असर पड़ रहा है। सेम वैसे ही अगर एक ऐसा बाजार है जहां पे, अ, चिल्ड्रंस बहुत ज्यादा आते हैं, तो वहां पे क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है उस एज ग्रुप के हिसाब से प्रोडक्ट को ज्यादा रखा जाएगा। आप एग्जाम्पल ले लीजिए, मान लीजिए कि, अ, डिज्नी मेला आप जाते हो, तो डिज्नी मेला में अगर जो भी प्रोडक्ट्स की आप बात करते हो तो वो प्रोडक्ट किस हिसाब से रखा जाता है, वो वैसे प्रोडक्ट को रखा जाता है जो एक डिसाइडेड एज ग्रुप के लोगों को क्या करे, अट्रैक्ट करे। तो यहां पे बेसिकली क्या है, age is also playing a major role and sex composition is also playing a very important role in influencing the market demand of the commodity. I hope ये भी समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो बेसिकली आप इस चीज को हमेशा याद रखिएगा कि अगर if you have a clarity कि भाई इंडिविजुअल डिमांड क्या-क्या होता है, इंडिविजुअल डिमांड में डिटर्मिनेंट्स क्या-क्या आते हैं, इसके बाद मार्केट डिमांड क्या होता है, मार्केट डिमांड में क्या-क्या कॉम्पोजिशन आते हैं, तो आपके लिए थोड़ा सा समझना आसान हो जाएगा। एक सीधा सा चीज याद रखिएगा, ठीक है। देखिए हम लोगों ने शुरुआत किया था अबाउट, अबाउट इंडिविजुअल डिमांड, ठीक है। फिर आज हम लोगों ने पढ़ा about market demand. Individual demand को क्या-क्या चीजें प्रभावित करती हैं? इंडिविजुअल डिमांड को पहला हो गया price of the commodity, same यही चीज इसमें भी आएगा, ठीक है। दूसरा होता है इंडिविजुअल डिमांड को प्रभावित करता है consumers income, again same will influence market demand also, ठीक है। तीसरा जो डिटर्मिनेंट्स है वो आपने पढ़ा टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस, सेम ये चीज प्रभावित करेगा मार्केट डिमांड को भी, ठीक है। फिर आपने क्या पढ़ा, इसने आपको बताया गया कंज्यूमर्स एक्सपेक्टेशंस, तो सेम ये चीज प्रभावित करेगा आपका इसको भी। फिर हो गया प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स, ये चीज प्रभावित करेगा आपका इसको भी, ठीक है। ये पांच चीजें जो आप लोगों ने पढ़ा था, उम्मीद करते हैं कि ये चीज में कोई दिक्कत नहीं होगा। कंज्यूमर्स प्रेफरेंस हो गया, इसके बाद आप इसमें एक चीज और डाल सकते हो, हैबिट, कंज्यूमर हैबिट, वो भी इसमें शामिल है, ठीक है। तो ये तो कॉमन हो गया। इसके अलावा आपने क्या-क्या पढ़ा जो मार्केट डिमांड को प्रभावित करेगा, तो इसमें आपका ये पांच के अलावा मार्केट डिमांड में जो छठा फैक्टर होगा वो हो गया आपका एज एंड सेक्स कॉम्पोजिशन, ठीक है। इसके बाद आपने पढ़ा distribution of income, right, distribution of income. इसके बाद आपने क्या पढ़ा था, एज हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम हो गया, then number of buyers, number of buyers. तो समझ में आ रहा होगा कि ये हमारे छह डिटर्मिनेंट्स हम लोगों ने इंडिविजुअल डिमांड में डिस्कस किया है, and we have discuss eight determinants in, sorry, we have discuss nine determinants in nine determinants in market demand, ठीक है। तो ये चीजें आपको हमेशा याद रखनी है और इसके बारे में इसको मिला के अभी हम लोग आगे कॉन्सेप्ट भी सीखने वाले हैं। और यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कंज्यूमर्स इनकम, कंज्यूमर्स इनकम का केस भी मैंने बताया था पिछले क्लास में, शायद मैंने नहीं बताया होगा, तो आज मैंने थोड़ा बहुत उसके बारे में बताया और डिटेल में हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे, ठीक है, कि किस तरीके से कंज्यूमर का जो इनकम होता है वो इन नॉर्मल गुड्स को इन्फ्लुएंस करता है और इंफीरियर वस्तुओं को इन्फ्लुएंस करता है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। इसको अच्छे से रिवाइज करते रहिएगा because this these two topics are very important in order to have a clarity about demand, ठीक है। तो इसको अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। टिल देन कीप लर्निंग। जय हिंद।